नमस्कार बच्चों, मेरा नाम प्रदीप सिंह भाटिया है और आज मैं आपको अर्थशास्त्र का ग्यारहवीं कक्षा का पांचवा अध्याय, भारत में पूंजी निर्माण, मानव पूंजी निर्माण के बारे में बताऊँगा। मानव पूंजी किसी भी देश की प्रमुख आधारशिला होती है। मानव आप समझते हैं, और पूंजी पूंजी का मतलब क्या होता है? पूंजी मतलब जो उत्पादन प्रक्रिया में सहायक हो। मानव पूंजी प्रत्येक देश की एक मुख्य आधारशिला होती है। हम यह जानते हैं कि किसी शिक्षित व्यक्ति की कार्यकुशल अशिक्षित व्यक्ति से अधिक होती है। कोई भी शिक्षित व्यक्ति अधिक कार्यकुशल होता है, उसकी उत्पादन क्षमता अधिक होती है, जबकि एक अशिक्षित व्यक्ति की कार्यकुशलता कम होती है। और यही कारण है कि शिक्षित व्यक्ति द्वारा आय का अधिक सृजन किया जाता है। शिक्षा पाने का प्रयास लगभग समाज के प्रत्येक व्यक्ति द्वारा किया जाता है। शिक्षा लोगों को सामाजिक स्थिति का ज्ञान देती है, गौरव प्रदान करती है। यह किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन में बेहतर विकल्पों का चयन करने में भी मदद करती है। शिक्षा के द्वारा ही प्रत्येक व्यक्ति को यह ज्ञात होता है कि समाज में कौन-कौन से परिवर्तन हो रहे हैं, समाज में क्या चल रहा है, समाज में क्या सही है, क्या गलत है। यह सब ज्ञान शिक्षित व्यक्ति के पास अधिक होता है। शिक्षित श्रम प्रौद्योगिकी अर्थात तकनीक को अपनाने में भी सहायक होता है। प्रत्येक देश शिक्षा के अवसरों के विस्तार के लिए बहुत अधिक बल देता है। प्रत्येक देश चाहता है कि उसके यहाँ शिक्षित व्यक्तियों की दर सबसे अधिक हो। एक देश भौतिक संसाधनों को भौतिक पूंजी में परिवर्तित करता है, जैसे भूमि पर कारखाना बनाना। इसके अंतर्गत भूमि एक संसाधन है, उस पर जो कारखाना बनाया गया वह भौतिक पूंजी है। इसी प्रकार से एक छात्र को मानव संसाधनों में परिवर्तित किया जाता है। मानव संसाधन मानव संसाधन के अंतर्गत अध्यापक, डॉक्टर, वकील इत्यादि आते हैं।
अब मैं आपको मानव पूंजी और मानव पूंजी निर्माण की अवधारणा बताता हूँ। मानव पूंजी क्या है और मानव पूंजी निर्माण क्या है? मानव पूंजी एक देश में एक निश्चित समय बिंदु पर कुशलता, क्षमता, शिक्षा और ज्ञान के स्टॉक अर्थात भंडार को बताती है। सीधी सादी भाषा में हम बोले तो यदि एक मनुष्य को कई क्षेत्रों का ज्ञान है, वह शिक्षित है, उसकी क्षमता अधिक है, तो वह मानव पूंजी कहलाता है। इसके अंतर्गत उन सभी प्रकार के कुशल व्यक्तियों का उपयोग होता है जो उत्पादन क्रियाओं से जुड़े हुए होते हैं। इसी प्रकार मानव पूंजी निर्माण, हमने पहले क्या पढ़ा? मानव पूंजी, मानव पूंजी निर्माण एक समय अवधि में मानवीय पूंजी के स्टॉक में वृद्धि की प्रक्रिया है। मानव पूंजी के स्टॉक में वृद्धि की प्रक्रिया का मतलब कि मान लीजिए हमारे देश में शिक्षित व्यक्ति 70 प्रतिशत हैं, उन 70 प्रतिशत व्यक्तियों में और अधिक ज्ञान देना या जो 30 प्रतिशत अशिक्षित व्यक्ति हैं उन्हें भी शिक्षित बनाना, यही मानव पूंजी निर्माण कहलाता है। अर्थात मानव पूंजी एक स्टॉक है और जब मानव पूंजी में वृद्धि होती है तो उसे मानव पूंजी निर्माण कहते हैं। मानव पूंजी में वृद्धि होती है। 70 प्रतिशत हमारे यहाँ शिक्षित हैं। भविष्य में यह आंकड़ा बढ़ेगा, 70 से 75, 80, 85, 90 प्रतिशत। यही मानव पूंजी निर्माण कहलाता है। अच्छी मानव पूंजी जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, अध्यापक आदि अन्य मानव पूंजी का उत्पादन या निर्माण करते हैं। डॉक्टर कहीं ना कहीं अन्य व्यक्तियों को ज्ञान देता है, इंजीनियर, अध्यापक अन्य व्यक्तियों को, अन्य मानव को ज्ञान देते हैं, जिससे मानव पूंजी का निर्माण होता है। समाज को पर्याप्त मात्रा में मानव पूंजी की आवश्यकता होती है, चाहे कोई भी देश हो, विकसित, अल्प विकसित, विकासशील, कोई भी देश हो, प्रत्येक देश को मानव पूंजी की बहुत आवश्यकता है। यह मानव पूंजी ही भौतिक पूंजी का कुशलतापूर्वक प्रयोग करती है।
भौतिक पूंजी। हमने अब तक क्या पढ़ा? मानव पूंजी। मैंने आपको बताया कि मानव पूंजी भौतिक पूंजी का कार्य कुशलता से प्रयोग करती है। अब मैं आपको भौतिक पूंजी और मानव पूंजी में अंतर बताता हूँ। भौतिक पूंजी। भौतिक पूंजी वह पूंजी होती है जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, जैसे मशीनें, इमारतें। भौतिक पूंजी प्रमुख रूप से उत्पादन प्रक्रिया में मदद करती है। भौतिक पूंजी को बाजार में खरीदा जा सकता है, बेचा जा सकता है, इन्हें इनके स्वामियों से अलग भी किया जा सकता है। जैसे एक मशीन का विक्रेता मशीन बेचता है, इसमें मशीन भौतिक पूंजी है। एक उत्पादक ने उस विक्रेता से मशीन खरीदी, तो इसका अभिप्राय यह हुआ कि उस मशीन का स्वामी पहले विक्रेता था और अब उत्पादक है, अर्थात भौतिक पूंजी को उसके स्वामी से अलग कर दिया गया। उत्पादक उस मशीन को खरीद भी लेता है। अब उस मशीन का स्वामी वह उत्पादक हो जाता है, जबकि मानव पूंजी को उसके स्वामी से अलग करना असंभव है। मानव पूंजी के अंतर्गत एक व्यक्ति को जो ज्ञान है, उस ज्ञान को उस व्यक्ति से अलग करना असंभव है। एक व्यक्ति की जो कार्य क्षमता है, उस व्यक्ति की कार्य क्षमता को उस व्यक्ति से अलग करना असंभव है। मानव पूंजी एक व्यक्ति का कौशल, उसका ज्ञान होता है, और हम जानते हैं कौशल हो, ज्ञान हो, उत्पादन क्षमता हो, हम उस व्यक्ति से अलग किसी हालत में नहीं कर सकते। भौतिक वस्तु के उत्पादन की कुशलता को मानव पूंजी के द्वारा ही बढ़ाया जा सकता है। अर्थात एक व्यक्ति जितना ज्ञानी होगा, उसे किसी मशीन के बारे में जितना ज्ञान होगा, जितना अधिक ज्ञान होगा, वह उस मशीन का पूर्ण एवं कुशलतम प्रयोग कर पाएगा। भौतिक पूंजी को एक स्थान से दूसरे स्थान में स्थानांतरित किया जा सकता है। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में लाया ले जाया जा सकता है, जबकि मानव पूंजी पूर्ण रूप से गतिशील नहीं होती, होती है परंतु पूर्ण रूप से नहीं होती।
मानव पूंजी के अंतर्गत व्यक्ति से, उस श्रम से पूछा जाता है कि आप यह काम करने के लिए तैयार हैं, आप यहाँ जाने के लिए तैयार हैं। परंतु भौतिक पूंजी अर्थात मशीन को हम अपनी मर्ज़ी से कहीं भी ला सकते हैं, ले जा सकते हैं। मानव पूंजी के बहुत स्रोत होते हैं। मानव पूंजी के स्रोत अर्थात एक देश को मानव पूंजी बनाने के लिए कई क्षेत्रों में व्यय करना पड़ता है, जिसमें प्रमुख क्षेत्र शिक्षा है, अर्थात ज्ञान। दूसरा, स्वास्थ्य। हम जानते हैं कि कोई भी कमज़ोर व्यक्ति या बीमार व्यक्ति उत्पादन क्षेत्र में अपना योगदान उतना अधिक नहीं दे सकता। तीसरा, फर्म द्वारा अपने कर्मचारियों के कार्यस्थल पर प्रशिक्षण करने में व्यय। चौथा, प्रवास पर व्यय। प्रवास का अर्थात प्रवास मतलब जब श्रम एक स्थान से दूसरे स्थान, एक राज्य से दूसरे राज्य, एक देश से दूसरे देश जाता है। तथा पांचवा स्रोत होता है सूचना। इन क्षेत्रों पर सरकार द्वारा बहुत अधिक व्यय किया जाता है। अब सबसे पहले हम शिक्षा पर व्यय देखते हैं। शिक्षा पर व्यय पूंजी निर्माण का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है। इससे प्रत्येक मानव की तकनीकी कुशलता का सृजन होता है। मानव को कई क्षेत्रों का ज्ञान होता है। मानव शक्ति बनती है। आप इसे एक उदाहरण के द्वारा समझिए। प्रत्येक परिवार में माता-पिता अपने बच्चों को शिक्षा प्रदान करवाते हैं, अर्थात उनकी शिक्षा पर व्यय करते हैं। यह एक प्रकार का निवेश है जो दीर्घकालीन लाभ के लिए किया जाता है, अर्थात पहली कक्षा से दूसरी, तीसरी, लगातार कक्षाओं में परिवार द्वारा, माता-पिता द्वारा व्यय किया जाता है और उस बच्चे के ज्ञान में वृद्धि होती है। वह बच्चा बड़ा होकर शिक्षित हो जाता है और मानवीय पूंजी निर्माण का एक अंश बन जाता है। वह कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्षेत्र में नौकरी करेगा, उत्पादन में उसका योगदान होगा, उत्पादन की कुशलता बढ़ेगी, उत्पादन बढ़ेगा।
इसी प्रकार सरकार द्वारा मानव पूंजी निर्माण के लिए स्वास्थ्य पर भी व्यय किया जाता है। मैंने आपको बताया कि एक बीमार व्यक्ति उतना अधिक कार्यकुशल नहीं हो सकता जितना कि एक स्वस्थ व्यक्ति। चिकित्सा सुविधाओं पर सरकार द्वारा बहुत अधिक व्यय किया जाता है। इसका उदाहरण स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत यह देखा गया कि गंदगी कम हुई, जिससे श्रम की कार्य कुशलता में वृद्धि हुई क्योंकि श्रमिक बीमार कम पड़े। गंदा पानी यह भी नहीं मिलने लगा। इसके लिए टीकाकरण, बीमारी के दौरान ली जाने वाली दवाइयाँ, स्वास्थ्य शिक्षा को फैलाना आदि आता है। स्वच्छ पानी का प्रावधान, अच्छा निकास, अर्थात पानी इकट्ठा ना हो, बीमारियाँ नहीं फैलेंगी। जब बीमारी नहीं होगी तो जो एक देश में श्रम है वह भी बीमार नहीं होगा, स्वस्थ होगा, उसकी उत्पादन क्षमता बढ़ेगी। यह सब एक अर्थव्यवस्था में स्वास्थ्य के अनुरूप आते हैं। स्वास्थ्य प्रत्यक्ष रूप से श्रम पूंजी को बढ़ाता है। उत्पादन में वृद्धि, उत्पादन क्षमता में वृद्धि, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, लोगों के रहन सहन के स्तर में वृद्धि, लोगों की प्रयोज्य आय में बहुत अधिक, कई क्षेत्रों में स्वास्थ्य का अच्छा प्रभाव पड़ता है। तीसरा, फर्म अपने कर्मचारियों के प्रशिक्षण पर भी व्यय करती है। फर्म नौकरी के समय भी कर्मचारियों को प्रशिक्षण देती है या नौकरी से पहले भी। जब फर्म इस प्रशिक्षण पर व्यय करती है तो फर्म को यह उम्मीद रहती है कि एक निश्चित समय तक तो कर्मचारी उनके पास काम करेगा। प्रशिक्षण देने से श्रम की कार्यकुशलता बढ़ती है। वह कम से कम समय में अधिक कार्यकुशल हो जाता है, अधिक काम कर पाता है, अधिक उत्पादन कर पाता है। उसे एक मशीन के बारे में पूर्ण ज्ञान हो जाता है। प्रशिक्षण पर व्यय करने से श्रमिक की कार्यकुशलता बढ़ती है, वस्तुओं की गुणवत्ता में भी सुधार होता है। अगला, श्रमिक को प्रशिक्षण देने के लिए फर्म द्वारा जो भी व्यय किया जाता है उससे फर्म के लाभ में वृद्धि भी होती है। क्यों? क्योंकि श्रमिक की उत्पादन क्षमता बढ़ जाती है।
प्रत्येक श्रमिक को प्रशिक्षण देने में फर्म की लागत आती है, फर्म का पैसा खर्च होता है। फर्म फिर भी यह पैसा क्यों खर्च करती है? क्योंकि श्रमिक जब प्रशिक्षित हो जाएगा तो वह कम समय में अधिक उत्पादन करने लगेगा। अधिक उत्पादन करने से फर्म का स्टॉक अधिक मात्रा में बाजार में बिकेगा, फर्म को अधिक लाभ होगा और फर्म का वह लाभ उसकी लागत से अधिक हो जाता है। यही सोचकर प्रत्येक फर्म श्रमिक को प्रशिक्षण देना चाहती है, उसके प्रशिक्षण पर व्यय करती है। अगला आता है पलायन पर व्यय। कई बार लोग अच्छी नौकरी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान में पलायन करते हैं। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों में लोग आते हैं, वह अधिक आय प्राप्त करने के उद्देश्य से गाँव से शहरों की तरफ आते हैं। इसी प्रकार एक देश से लोग अधिक आय अर्जन करने के उद्देश्य से विदेशों में जाते हैं ताकि उन्हें अधिक आय प्राप्त हो, उनके जीवन स्तर में सुधार हो, उनके रहन सहन के स्तर में सुधार हो। इस प्रकार के पलायन में परिवहन लागत आती है। यदि एक व्यक्ति दिल्ली में रहता है और वह बेंगलोर जाकर काम करना चाहता है तो वहां उसे वह सुविधाएं भी प्राप्त हों जो उसे दिल्ली में प्राप्त हैं। यही पलायन पर व्यय है। पलायन पर व्यय कई प्रकार से किया जाता है, जैसे परिवहन, कानून व्यवस्था, संचार आदि पर सरकार द्वारा व्यय किया जाता है ताकि यदि कोई श्रमिक एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है तो उसे वहां सभी सुविधाएं प्राप्त हों। उस स्थान पर निर्वाह करने के लिए लागत आती है। इन सभी लागतों को पलायन पर व्यय कहते हैं, जो कि मानव पूंजी निर्माण का ही एक स्रोत है। आखिरी आता है सूचना पर किया गया व्यय। यह भी मानव पूंजी का एक स्रोत होता है। लोगों को विभिन्न पूंजी बाजारों में प्रचलित वेतन तथा अन्य सुविधाओं की जानकारी होती है, जिससे वह नौकरी का चयन कर पाते हैं।
अर्थात उत्पादक एवं श्रमिक, उन दोनों को ही सूचना प्राप्त होनी चाहिए कि कहाँ नौकरी है, कहाँ एक श्रमिक की उपलब्धता है। अन्य बाजारों के विषय में भी जानकारी प्राप्त करने के लिए व्यय किया जाता है। इसके अंतर्गत उत्पादक को श्रम बाजार से जानकारी प्राप्त होती है कि श्रमिक की उपलब्धता बाजार में कितनी है एवं श्रमिक को भी यह जानकारी प्राप्त होती है कि उसकी योग्यता और उसकी उत्पादकता के अनुरूप उसे कहाँ कार्य मिल सकता है। अब हम अगले भाग में पूंजी निर्माण, मानव पूंजी निर्माण और आर्थिक समृद्धि या आर्थिक विकास का अध्ययन करेंगे। मानव पूंजी निर्माण और आर्थिक विकास, ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। मानव पूंजी निर्माण के कारण ही अर्थव्यवस्था में आर्थिक विकास होता है और आर्थिक विकास के कारण ही मानव पूंजी का निर्माण होता है। जैसे मानव पूंजी में वृद्धि होने पर जीवन की गुणवत्ता अच्छी होती है, लोगों के रहन सहन के स्तर में सुधार होता है, उत्पादक एवं श्रमिक की कुशलता में वृद्धि होती है, जिससे आर्थिक विकास होता है। इसी प्रकार आर्थिक विकास में वृद्धि होने पर लोगों को रोजगार के अधिक अवसर प्राप्त होते हैं, उनकी प्रति व्यक्ति आय बढ़ती है, जिससे कि वह शिक्षा और स्वास्थ्य पर अधिक निवेश करते हैं, व्यय करते हैं और शिक्षा एवं स्वास्थ्य में अधिक निवेश होने के कारण मानव पूंजी में वृद्धि होती है। हमने यह देखा कि मानव पूंजी के कारण आर्थिक विकास होता है और आर्थिक विकास के कारण मानव पूंजी का निर्माण होता है। आर्थिक विकास का अर्थ है देश की वास्तविक राष्ट्रीय आय में वृद्धि, और हमें पता है कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि का अभिप्राय है अधिक से अधिक अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन। एक देश में अधिक अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होगा तो राष्ट्रीय आय में भी वृद्धि होगी। हम यह भी जानते हैं कि एक शिक्षित व्यक्ति का श्रम कौशल एक अशिक्षित की अपेक्षा अधिक होता है। एक स्वस्थ व्यक्ति अधिक समय तक श्रम की पूर्ति कर सकता है क्योंकि वह अधिक समय तक कार्य कर पाएगा। स्वास्थ्य भी आर्थिक विकास का ही एक महत्वपूर्ण कारक है। मानव पूंजी की वृद्धि के कारण ही आर्थिक विकास होता है।
भारत में आर्थिक विकास में मानव पूंजी को महत्व दिया जाता है। आर्थिक विकास में मानव पूंजी का क्या महत्व है, यह भारत ने बहुत समय पहले ही समझ लिया था। क्यों? क्योंकि भारत में जनसंख्या अधिक है और जनसंख्या अधिक होने के कारण अधिक मानव पूंजी की संभावना होती है। हाँ, यह जरूर है कि शैक्षिक दर अभी भी कम है, परंतु समय अनुसार इस शैक्षिक दर में लगातार वृद्धि होगी और मानव पूंजी का निर्माण होगा। मानव पूंजी के बाद अब बस मानव पूंजी का निर्माण जरूरी है, जिससे उत्पादन, उत्पादकता, राष्ट्रीय आय बढ़े। 1950 में वास्तविक प्रति व्यक्ति आय पिचहत्तर सौ, सात हजार पाँच सौ रुपए के करीब थी, जबकि 2017 में यह प्रति व्यक्ति आय सतहत्तर हजार रुपए हो गई। अर्थात प्रति व्यक्ति आय में लगातार वृद्धि हुई है। इसी प्रकार शिशु मृत्यु दर 1950 में बहुत अधिक थी, जो कि वर्तमान समय में बहुत ही कम है, क्योंकि स्वास्थ्य पर अधिक व्यय हुआ। अधिक व्यय होने के कारण शिशु मृत्यु दर में बहुत ज्यादा कमी आई। शिक्षा पर भी व्यय होने के कारण साक्षरता दर प्रति वर्ष बढ़ती ही जा रही है। कुछ वर्षों बाद आप देखिएगा, भारत अमेरिका और चीन के बाद दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभर कर आएगा और जल्द ही भारत पांच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बनेगी। ऐसा तभी संभव है जब भारत में मजबूत शिक्षा प्रणाली हो, नई-नई तकनीकों का विकास हो, मानव पूंजी का निर्माण हो। अब हम अगले भाग में भारत में मानव पूंजी निर्माण की स्थिति का अध्ययन करेंगे, मानव पूंजी की समस्याओं का अध्ययन करेंगे, भारत में शिक्षा का क्षेत्र, उसकी उपलब्धियां, उसकी कमियां, इन सब का अध्ययन करेंगे। आशा करता हूं आज की कक्षा में आपको मानव पूंजी के बारे में पूर्ण ज्ञान मिला होगा। नमस्कार।